मंच पर उपस्थित, आत्य जन्ता पार्टी, तेलंगाना के जुझारू, कर्बट, समवेधन शील और समाच से जुड़े हुए ऐसे हमारे राच्य के अध्यक्ष सम्मानिय संजय बंडी जी, हमारे भारत सरकार में मंत्री, शीजी किशन रेडी जी, डॉक्टर के लक्षमन जी, तरुन चुक जी, हमारे राच्ट्रिय महमंत्री, तुनील बंसल जी, दीके अरुना जी, हमारी नाशनल वाइस प्रेजिडेंट, पी मुर्लिधर राओ जी, जो हमारे वरिश साथी हैं और म अध्यप्रदेश के प्रभारी हैं, शी सुधाकर रेडी जी, जो तमिल नाडु के इंचार्ज हैं, शी एटला राजिंदर जी, शी गरिकापती मोहन राओ जी, शी जी विवेक जी, शी एपी जितंदर रेडी जी, सीमति विजय शांती जी, शी इंदर सेन रेडी जी, मनोहर जी, शी जी परेंदर रेडी जी, कुमारी भगारु शुती जी, अमारे प्रदीप कुमार जी, धर्मपुरी अरविन जी, हमारे MP, और सोयन बाबु राओ जी, यहां मंच पर उपस्चित सभी वरिष्ट नेतागन और यहां इतनी बड़ी संक्या में इकत रहे हमारे नौजवान साथी देवी और सज्जनों और मीडिया के मेरे साथी सबसे पहले तो और उगल्लू गड़ा वारंगल प्रजालाकू ना नमस्कारम पित्रों आज मुझे वारंगल में आने का मौका मिला है और भद्रकाली मंदिर के दर्शन करने का भी मुझे मौका मिला इस पवित्र धर्ती पर इस प्रवित्र स्थान पर आने का मुझे सौभाग्य मिला है सबसे पहले तो इस पवित्र धर्ती को क्रांतिकारी की धर्ती को कला से जुड़ी हुई धर्ती को और काकातिय सामराज्य के मा भद्रकाली जो वहां की कुल देवता भी है ऐसे धर्ती को मैं नमन करता हूँ और आशिरवाद लेकर के अपनी बात को प्रारण करता हूँ मित्रों अभी मेरे बाद क्योंकि मुझे जाना है इसलिए हमारे बनेतागंड आप से बहुत सी बातें बड़े तफसील से करेंगे और वो आपके सामने सारी बातें रिकास के दृष्टी से रखेंगे लेकिन आज मुझे तीसरे फेज का इस यात्रा का जो प्रजा संग्राम यात्रा है उसके समापन कारकरम में मुझे आने का स्वाबाग्य मिला है मुझे खुशी है कि प्रसम चरण में आपने 36 दिनों की यात्रा संजे बंडी जी ने की 438 किलो मीटर आप चले और लगबग 8 डिस्टिक्स और 19 विदान सवा के एक लाके में आपने का लोगों के साथ अपना जुडाओ बनाया मुझे इस बात की भी खुशी है कि दूसरे चरण में आप लबजग 31 दिन आपने पद्यात्रा की और आपने 383 किलो मीटर की यात्रा की लगबग 9 शेत्रो पार्लिमेंटरी कंस्वेंशी से होते हुए आपने 5 जिलों को टच करने का प्रयास किया वहाँ की यात्रा से आप चुड़े और ठीसरे में आप लगबग 325 किलो मीटर की पद्यात्रा करते हुए आप लगबग 5 जिलों से होते हुए आज यहाँ वारंगल में आए हैं और यह तीसरे चरण का समापन है मैं आपको बहुत बहुत बढ़ाई देता हुँ कि आपने और आपके नेचित्व में चंता से जुड़ने का ये कार है ये जो आपने चंता के साथ अपना संपर्ख बनाया है इसके लिए मैं आपको बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मित्रों जब हम यात्रा की बात करते हैं तो ये यात्रा किसली है इस यात्रा का मकसद है कि जिस तरीके से TRS तेलंगाना रज्य समीती और केशव चंदरशेकर राओ के नित्रतु में तेलंगाना को एक अंधेरे में धकेर रही है उससे निजाद दिला करके यहाँ फिर से उजाला हो विकास हो नई कहानी लिखी जाए इस संकल्प को लेकर कि हम चले है और जब हम यह कहते हैं तो सिर्फ कहने के लिए नहीं कहने है आज मैं यहाँ आया हूँ तो मुझे पता चला कि मेरे आने के पहले इस ग्राउंड का पर्मिशन रोख दिया गया था कैंसल कर दिया गया था मुझे पता गया कि रात के बारा बजे पोर्ट के द्वारा नयायाले के द्वारा हमें यहां का पर्मिशन मिला है मुझे बताया गया कि जब मैं एरपोर्ट पे उत्रा तो हमसारा स्वागत नहीं हो सकता है क्योंकि धारा 144 केसी आर की सरकार नहीं, अंधेरी सरकार, या जनता विरोधी सरकार, इस सरकार ने धारा 144 लगा दिया। जब मैं निकल रहा था तो जगह जगह पर जहां मेरा स्वागत होना था वहां भी धारा 144 लगा दी गई था फित्रो जब मैं दूसरे चरण के भी यात्रा में आया था जब संजे बंडी को अरस्ट किया गया था तो मैं उनको छुडाने के लिए आया था तो उस समय भी मुझे एर्पोर्ट पे कहा गया था कि कोरणा का प्रोटोकॉल के तहद हम आपको एर्पोर्ट से बाहर नहीं जाने दे ये कैसा तिलंगाना राज्जे बन गया है पर जा तंत्र को ताक पर रख करके जिस तरीके से केसी यार आप ये सरकार चला रहे हैं आपको मैं बता देना चाहता हूं कि आने वाले समय में तेलंगाना की जन्ता आपको घर में बठाएगी और भात ये जन्ता पार्टी को आगे ले करके आएगी इसको समझना है मैं एक बात और भी आपसे कहना चाहता हूं कि ये तेलंगाना जहां निजामों ने राज किया उसके अंतिम निजाम थे जिनका नाम था दवाब मीर उस्पान अली खान ये अंतिम तेलंगाना के नवाब रहे जिन्होंने तेलंगाना में राज किया और इनका अंतिम फर्मान क्या था अंतिम फर्मान अंतिम फर्मान था कस्ते निशान 53 कस्ते निशान 53 इसका मतलब था कि तेलंगाना में कोई भी जन सभा नहीं कर सकता है कोई भी बिना पर्मिशन के कोई भाशन नहीं दे सकता है कोई स्कूल नहीं खोल सकता है कोई लाइफ्ररी नहीं खोल सकता है कोई अक्वार नहीं चला सकता है कोई जंच सभा नहीं कर सकता है लेकिन हमारे मीर उस्मान सहाव अली खान ये भूल गए कि ये फर्मान उनका अंतिम फर्मान था और मैं आज के निजाम के सी आर को बताना चाहता हूँ तुम्हारा भी प्रोहिबिटरी ओर्डर्स ये अंतिम फर्मान होगा इसके बाद तुम्हारी भी छुट्टी हो जाए ये नए निजाम आ गए है और नए निजाम का क्या कहना मैं भ्रष्टा चार की बात करूँ मैं पीछे भी आया था जहां मैं एक तरफ बताता हूँ कि आदर निये मोदी जी के राज में विकास की जड़ी लगी है विकास का कारकम चल रहा है मैं यहां आ जाया हूँ मुझे याद है कि कमम से मैं जा रहा था तो ककातिया मेडिकल कॉलेज के बारे में उस समय धर्मा राओ जी ने हमारे मुर्ली धर राओ ने हमारे संजेब अड़ी जी ने कहा कि इस हॉस्पिटल की बुरी हालत है और मैंने उसी समय मुधी जी के आशिरवाद से सुपर स्पेशल्टी ब्लॉक के लिए एक सो बीस करोड रुपे उसी समय हमने रिक्शन की है विकास के अने को कहानिया हैं जो मैं आपको बता सकता हूँ लेकिन चाहे वो महिला सशक्ती करन हो मोदी जी के नित्रत में चाहे युवा सफेक्षिकरन हो चाहे गाओं का विकास हो चाहे सुष्टा अभियान हो चाहे उज्वला के माद्यमते महिलाओं को सशक्टिकरन की बात हो चाहे प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना हो गरीबों के पेट में दो वक्त की रोटी का इंतजाम हो फिर चाहे प्रधान मंत्री किसान सम्मान निदी हो और फिर चाहे प्रधान मंत्री किसान मांधन योजना हो आज किसानों को ताकत देने का काम महिलाओं को ताकत देने का काम युवाओं को ताकत देने का काम समाच में दलिद वंचिप पीडिद को ताकत देने का काम अगर ये काम किसी ने किया है तो भारत के यशस्वी प्रहान मंत्री श्री नरेंद्र मौदी जी ने किया है इस बात को भी हमको याद रखना चाहिए लेकिन जब मैं यहाँ की बात करता हूँ तो मुझे दुख भी होता है अभी मुझे बताया गया जब ग्यारा जिलों में फलड़ आए तो केंडर ने 377 करोड रुपे एलोकेट किये 377 करोड रुपे और 188 करोड रुपे उसमें से रिलीज किये लेकिन कोई भी मदद केसी आर के द्वारा इन पैसों से जंता की नहीं की गई उनकी अंदेखी की गई इस बात को भी हमको ध्यान लगता है मैं जब केसी आर के रश्टा चार की बात करता हूँ तो मुझे यह बताते हुए दुख भी होता है की केंद्र ने सेंट्रल गवर्मेंट की स्कीम्स में तीन हदार नौसो ब्यासी करोर रुपे जल जीवन मिशन में स्टेट तेलंगाना को दिया लेकिन अभी तक तेलंगाना का राज्य सिर्फ दो सो करोर रुपे ही खर्च कर पाया है ये सारे आकड़े मैं इसलिए आपको बोल रहा हूँ कि एक तरफ रिकास के लिए प्रधान मंत्री जी तेलंगाना की जनता को आगे बढ़ाना चाहते हैं वही केसी आर फंड को रिलीज नहीं कर रहे हैं और फंड रिलीज कर रहे हैं तो डाइवर्ट कर रहे हैं जनता को नहीं दे रहे हैं इस बात को भी हमको याद रखना होगा मित्रो मैं बड़े अदब के साथ बताना चाहता हूँ कि हमारे नेता जहाँ स्कीम्स का नामकारण भी बदल रहे हैं वहीं केंद्र सरकार का पैसा लेकर के अपने नाम पर स्क्रीम चलाने की कोशिश कर रहे है भीत्रो मैं एक बात यहाँ आप से जरूर कहना चाहता हूँ कि एक बहुत प्रगल के बाद तेलंगाना राज्य आया है सब लोगों ने मेहनत की थी और भारतिय जन्ता पार्टी वो पार्टी रही जिसने सबसे पहले तेलंगाना राज्य का समर्थन किया था और तेलंगाना राज्य को बनाने के लिए अपना योगदान किया वी वर दे फरस्ट ताकानाडी रिजोलूशन काकीनाडा रिजोलूशन ये काकिनाडा रिजूलिशन उसमें हम लोगों ने किया था और आंद्र प्रदेश के दो हिस्से होने चाहिए आंद्र और तेलंगाना ये बात कही थी लेकिन जिस तरीके से पिछले सालों में तेलंगाना को नीचे दिखाने का प्रयास केसी यार के द्वारा हुआ है ये तेलंगाना की जनता कभी उनको माफ करने वाली नहीं है ये भी हमको ध्यान में रखना चाहिए अभी कई बार चर्चा होती है और मैं भी उसको चर्चा में हमेशा लाता हूँ और वो चर्चा इस बात की होती है कि हमने विकास के दुरिश्टी से यहां पर हर तरीके से टीम्स को आगे बढ़ाने का काम किया था यहां पर जो कालेश्वरम प्रोजेक्ट है यह प्रोजेक्ट अपने आप में एक ध्रश्टाचार का पर्याईवाची बन गया है जहां उसमें 40,000 करोर रुपे खर्च होने थे आज एक लाख 40,000 करोर रुपे खर्च होने की बात हो रही है मैं यह भी कहना चाहूंगा कि कालेश्वरम यह केसी आर का एटीम बन गया है और यह पैसा बनाने का मशीन बन गया है ब्रश्टाचार का अट्डा बन गया है इस बात को भी हमको समझना चाहिए आपको याद होगा उन्होंने टू बेडरूम हाउसेस की बात की थी और प्रदान मंत्री आवासियोजना प्रदान मंत्री आवासियोजना ग्रामीन और हमारे रूरल इस दोनों स्कीम्स ग्रामीन का भी और शहर का भी दोनों ही schemes को एक तरीके से टाक पर रख दिया है उसके भी विकास को रोख दिया है इस तरीके से यहाँ पर काम चल रहा है जिसको हमको याद रखना चाहिए और समझना चाहिए मित्रों हर तरीके की बात जब मैं कहता हूँ तो मैं ये भी कहूंगा कि केसिया ने कहा था कि हम सितंबर में लिबरेशन डे मनाएंगे आज वो भूल गए क्यों भूल गए क्योंकि मजलिस के कारण आज उनके दवाव में आकर के जिन रजाकारों के खिलाफ हम लोगोंने लड लड़ाई लड़ी जिन के खिलाफ निजाम के खिलाफ लड़ाई लड़ी गई और चब लिबरेशन डे तरंगाना की मनाने की बारी आई तो केसियार उसको भूल गए मैं आपको बताना चाहता हूं आने वाले समय में आप भारतिय जंता पार्टी की सरकार लगाएंगे और लिबरेशन डे हम मनाएंगे सरकारी तोर पर मनाएंगे इस बात को भी हमको याद रखना चाहिए पित्रों अगर हम विकास के दृष्टी से बात करें तो जितनी भी स्कीम्स हैं इस स्कीम्स को भारतिय जंता पार्टी आगे बढ़ाना चाहती है उसको केसियार रोकने का प प्रफ बन गया तो प्रदेश बिकास के लिए छलांग लगाने वाला प्रदेश था वह आज विकास से वंचित हो गया यहां अप रश्टा चार और व्रस्टा चार की आग यहीं तक नहीं रुकी है अप्रश्टा चार की आवाज और उसकी सेख दिल्ली तक पहुंची है य और तरीके से ब्रश्टा चाहिए क्या इसी सरकार को आप रहने देंगे क्या आप मानते हैं ना कि केसी आर भारतिय जन्ता पार्टी से घबरा गया है घबरा गया है आपने दुबाका में धमाका किया था कि नहीं किया था आपने हुजूर अबाद में हुजूर को नीचल लगाया था कि नहीं लगाया था और राजेंदर इटला को चिताया था कि नहीं चिताया था अब अगली वार आपने सारे तलंगाना में आपने इनको धमाका देना है इनको घर बठाना है और कमल किलाना है इस बात के लिए हमक तो आपको हमारे वरिश साथी बहुत सी बातिर कहेंगे और वो डीटेल में बताएंगे आज किसी कारलवश मुझे जाना पड़ रहा है इसलिए मैंने सबसे पहले आप से बात करने की इच्छा जाहिर की और आपने मेरी इच्छा को सुना है आपने मेरी बात को बहुत किना चाहता हूँ आप जाईए तेलंग आना की जंता आपका इंतजार कर रही है घर घर में कमल खिलाएए उनको संडेश दीजिए इस ब्रश्टाचारी तानाशाही सरकार को उखारने का आहवान कीजिए जंता आपके साथ है और एक बात समझ लीजिए कि ये गश्टे नि निकानने वाले नया निजाम ये इसका अंतिम आउडर होगा इसके बाद ये घर बैठेंगे और आपको टेलंगाना की जंता की सेवा करने का मौका मिले इसको आप पूरी ताकत से आगे बढ़ाएं इतना ही कहता हुआ आप सबसे न चाहते हुए भी विदा लेता हूँ फि जे वारत जे टेलंगाना